नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
तो चूँकि अभी हमने थोड़ा बहुत गुरुत्वाकर्षण को समझ लिया है तो अब हम इस स्थिति में आ चुके हैं कि कुछ भौतिक क्रियाओं के पीछे का कारण स्पष्ट कर लें। तो आइए कुछ ये प्रश्न देखें, जहाँ पे हमसे कहा गया है कि निम्नलिखित भौतिक क्रियाओं के पीछे का कारण स्पष्ट करें। तो हमारे पास पहला प्रश्न है कि जब एक सेब पृथ्वी की ओर गिरता है तो क्या वो पृथ्वी की को अपनी ओर आकर्षित करता है? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, और मैं इस प्रश्न को आपको थोड़ा और अच्छे से समझाती हूँ। और प्रश्न ये कह रहा है कि देखिए, हमने ये देखा कि अगर हमारे पास कोई एक सेब है और वो हम ये कह रहे हैं कि गुरुत्वाकर्षण की वजह से पृथ्वी की ओर आकर्षित होके गिर रहा है, तो पूछा जा रहा है कि क्या पृथ्वी को भी ये अपनी ओर आकर्षित करता है? तो इसका उत्तर होगा हाँ। हमने अभी देखा कि विश्व में या पूरे पूरे ब्रह्मांड में हम ये कहेंगे कि सारे पिंड यानी कि ऑल ऑब्जेक्ट्स, तो विश्व के सभी पिंड एक दूसरे को एक दूसरे को आकर्षित करते हैं और जो बल यहाँ पे कार्यरत है वो है गुरुत्वाकर्षण बल या फिर गुरुत्वाकर्षण। ठीक है, तो अगर हमारे बीच में ये प्रश्न आया कि क्या एक छोटा पिंड भी एक गुरुत्वाकर्षण से बड़े पिंड को अपनी ओर खींचने का प्रयास कर रहा है? तो उत्तर है हाँ, ऐसी क्रिया ज़रूर हो रही है। यदि सेब पृथ्वी को आकर्षित कर रहा है तो हमें पृथ्वी सेब की ओर जाती हुई क्यों नहीं दिखती? एक और रोचक प्रश्न कि आपने ये देखा और कहा कि हाँ, ये जो सेब है ये पृथ्वी की ओर आकर्षित होके जा रहा है, साथ ही साथ ही पृथ्वी को भी अपनी ओर आकर्षित कर रहा है। अब प्रश्न ये है कि अगर ये पृथ्वी को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है तो हमको पृथ्वी इस दिशा में गतिशील क्यों नहीं दिखती? तो देखिए, पहली बात तो कि हमने कहा कि हाँ, वो आकर्षित कर रहा है, और इस बात का जो आप उल्लेख है वो ऐसे भी कर सकते हैं कि गति के तीसरे नियम के अनुसार सेब भी पृथ्वी की ओर एक रिएक्टिव फोर्स लगाएगा और वो भी पृथ्वी को आकर्षित करता है। परंतु यहीं पे आप एक बार गति का दूसरा नियम ध्यान कीजिए, और गति का दूसरा नियम क्या कहता था कि जो हमारे पास बल है, अगर हम इसे कांस्टेंट कहें, यानी कि हमारे पास अगर किसी एक वस्तु का द्रव्यमान और उसमें होने वाला जो त्वरण है वो एक स्थिरांक हो जाता है, तो इसका आशय ये हुआ कि किसी भी एक पिंड में होने वाला त्वरण उसके द्रव्यमान के व्युत्क्रम अनुपाती है। मतलब कि अगर किसी चीज का, किसी पिंड का द्रव्यमान बहुत ज्यादा है तो उसमें त्वरण कम होगा अगर हम एक समान बल की बात करें। तो देखिए, यहाँ पे ये जो पृथ्वी इस सेब पे बल लगा रही है वो सेब का द्रव्यमान कम होने की वजह से इसको त्वरित कर पाया, मगर वो ही बल क्योंकि पृथ्वी का द्रव्यमान बहुत ज्यादा है इसलिए उस पे बिल्कुल भी कोई भी त्वरण नहीं ला पाया जो कि हम महसूस कर पाए। तो ये बात हमें क्लियर हो गई कि क्यों हमें त्वरण दिखता है जो कि सेब का हो रहा है, परंतु पृथ्वी का त्वरण नहीं दिख रहा, क्यों तब इस पे भी बल लग रहा है। आशय है कि इस पे भी बल लग रहा है, इसका भी त्वरण हो रहा है, मगर इसके त्वरण का मान इतना कम है कि हम उस चीज को महसूस या देख नहीं पाते। अगला प्रश्न हमसे ये कहा जा रहा है कि पृथ्वी चंद्रमा की ओर जाती हुई क्यों नहीं दिखती? तो फिर से उत्तर यही है कि जो बल, जो बल पृथ्वी चंद्रमा की ओर लगाती है, चंद्रमा की ओर लगाती है, की ओर लगाती है, उसी मान का बल, उसी मान या कह लीजिए उसी परिमाण का बल, उसी परिमाण का बल चंद्रमा भी चंद्रमा भी पृथ्वी पर लगाता है, पृथ्वी पर लगाता है। चूँकि चूँकि पृथ्वी का द्रव्यमान, पृथ्वी का द्रव्यमान चंद्रमा से चंद्रमा से अधिक है अधिक है तो त्वरण नहीं दिख पाता। तो जो त्वरण है वो नहीं दिख पाता क्योंकि आप ये देख पा रहे हैं कि वो ही बल जो है वो इतने बड़े द्रव्यमान को त्वरित करने के लिए सफिशिएंट नहीं है। तो चंद्रमा का त्वरण हम देख पाते हैं, परंतु पृथ्वी का त्वरण हम नहीं देख पाते। और ऐसा क्यों? क्योंकि गति का दूसरा नियम हमको बताता है कि एक दिए गए बल के लिए जो त्वरण होगा वो उसके द्रव्यमान का व्युत्क्रमानुपाती होगा। तो मुझे आशा है कि इस तरीके के प्रश्नों का जो कारण स्पष्ट करने वाला उत्तर है वो आप अच्छे से दे लेंगे।